अभी हम लोग इस वीडियो पर नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो 2020 में जो आए हुए क्वेश्चन जो है उसे मैं आपको 30 क्वेश्चन यहाँ पर मैं करवाऊंगा। ये हमारा वीडियो पार्ट टू है। पार्ट वन वीडियो यदि आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो जा कर के देख लीजिएगा, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर मैं आपको जो क्वेश्चन जो है वे मैं चैप्टर बाई करके मैं यहाँ पर अलग कर लिया हूँ ताकि आपको इस क्वेश्चन को समझने में कोई परेशानी नहीं हो। और मैं आपको यहाँ पर चैप्टर के नाम भी बता दूंगा ताकि आपको किसी भी प्रश्न में कोई भी दिक्कत हो तो वे आप लोग बुक में जा कर के उसी चैप्टर से देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग थर्टी वन नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वे भी चैनल के साथ जुड़ सकें। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, प्रकाश शोषण में रूबिस्को एंजाइम की ऑक्सीजनीकरण क्रिया से किसका निर्माण होता है? आपको बताना है इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा। इसमें चार ऑप्शन है जिसमें से एक हमारा करेक्ट है। तो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए यहाँ पर क्या है, थ्री सी यौगिक का एक अणु। बी ऑप्शन क्या है, सिक्स सी यौगिक का एक अणु। सी ऑप्शन क्या है, फोर सी यौगिक का एक अणु और टू सी यौगिक का एक अणु। डी ऑप्शन क्या है यहाँ पर, थ्री सी यौगिक के दो अणु। इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा आप लोग जरूर बताएंगे। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपको मैं बता दूं, ये जो क्वेश्चन जो है वे हमारा चैप्टर जो है वे उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण, उसी चैप्टर से यह क्वेश्चन लिया गया है, जो कि यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन आपको मैं बता दूं थर्टी वन नंबर का कौन सा होगा। तो थर्टी वन नंबर का एक करेक्ट है, जो कि यहाँ पर क्या है, थ्री सी यौगिक का एक अणु। तो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का हमारा ए ऑप्शन सही होगा, जो कि होगा थ्री सी यौगिक का एक अणु। इस प्रकार से हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हो जाता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की ओर। ये है हमारा question number thirty two. Question number thirty two कहता है कि प्रकाश अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण को प्लास्टोक्विनोन कहाँ से सुगम बनाता है। तो आपको इसमें बताना है कि इसमें राइट ऑप्शन कौन सा होगा। आपको मैं बता दूं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है ये हमारा चैप्टर उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण, यानी कि थर्टी वन नंबर क्वेश्चन और थर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण से लिया गया है क्वेश्चन। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? इसका राइट ऑप्शन जो होगा वह हमारा डी होगा करेक्ट। ठीक है, तो थर्टी टू का हमारा डी करेक्ट है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की ओर। अब हमारा question number thirty three, question number thirty three है कि सिट्रिक अम्ल चक्र के एक घुमाव में कार्य द्रव स्तर फास्फोरिलेशनों के संख्या क्या होती है। तो आपको बताना है थर्टी थ्री का राइट ऑप्शन कौन सा होगा। ए ऑप्शन है एक, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है शून्य। इसमें से हमारा एक ऑप्शन करेक्ट है। चलिए देखते हैं आप लोग कितने सही जवाब देते हैं। ऐसे यहाँ पर आपका अभी टेस्ट चल रहा है तो आप लोग इसे एक प्रकार का टेस्ट समझिए कि आप लोग कितने क्वेश्चन का सही जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन जो है आपको मैं बता दूं, ये जो क्वेश्चन जो है वे हमारा चैप्टर पादपों में श्वसन से लिया गया है। चलिए आपको मैं बता दूं इसका राइट ऑप्शन जो होगा वे हमारा ए होगा, जो कि एक होगा। ठीक है, सिट्रिक अम्ल चक्र के एक घुमाव में कार्यद्रव स्तर फास्फोरिलेशनों के संख्या क्या होती है, तो एक होती है। इस प्रकार से हमारा 33 नंबर का ऑप्शन ए करेक्ट है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 34 जो कहता है कि उस वृद्धि नियंत्रक का नाम बताइए जिसे गन्ने की फसल पर छिड़कने से उसके तने की लंबाई में बढ़ोतरी होती है तथा गन्ने की फसल की पैदावार बढ़ती है। तो आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। इसमें चार ऑप्शन है, जिसमें ऑप्शन ए हमारा क्या कहता है जिब्रेलिन, ऑप्शन बी हमारा है इथिलीन, ऑप्शन सी हमारा है एब्सिसिक अम्ल, ऑप्शन डी हमारा है साइटोकाइनिन। तो आपको बताना है इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा। चलिए आपको हम बता दूं 34 नंबर क्वेश्चन जो है इसका राइट ऑप्शन हो यहाँ पर होगा जिब्रेलिन, जो कि यहाँ पर ए में है ऑप्शन में। तो इसी प्रकार से मैं 34 नंबर का ए ऑप्शन सही है। और मैं आपको बता दूं 34 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा चैप्टर पादप वृद्धि एवं परिवर्धन से लिया गया है। ठीक है, पादप वृद्धि एवं परिवर्धन जो हमारा जो अध्याय जो है चैप्टर जो है उसी से यह प्रश्न लिया गया है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 35 जो कहता है कि वृद्धि की प्रक्रिया अधिकतम किस दौरान होती है। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन राइट है, जो कि ऑप्शन ए हमारा जो है वे हमारा पश्च अवस्था है, ऑप्शन बी हमारा है जीर्णता, ऑप्शन सी हमारा क्या है प्रसुप्ति, और ऑप्शन डी हमारा क्या है लौक प्रवस्था। तो इसमें से जो होगी वृद्धि की जो प्रक्रिया अधिकतम किस दौरान होगी, तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वे हमारा यहाँ पर क्या होगा, जी हाँ डी होगा। ठीक है, जो कि होगा लौक प्रवस्था। तो इसका 35 का हमारा डी करेक्ट है। आपको मैं बता दूं 35 नंबर क्वेश्चन जो है ये हमारा किससे लिया गया है 35 नंबर क्वेश्चन, तो पादप वृद्धि एवं परिवर्धन। ठीक है, तो पादप वृद्धि एवं परिवर्धन से ये वाला चैप्टर लिया गया, जो कि 34 नंबर क्वेश्चन, 35 नंबर क्वेश्चन, ठीक है, और आने वाला 36 नंबर क्वेश्चन ये भी हमारा होगा पादप वृद्धि एवं परिवर्धन से लिया गया है। मैंने क्वेश्चन को अरेंज किया है इस प्रकार से ताकि आपको समझने में दिक्कत नहीं हो। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। तो इसका यहाँ पर तो डी करेक्ट हो गया, 35 का डी करेक्ट हो गया। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। ये है अब हमारा क्वेश्चन नंबर 36 जो कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक बीज प्रसुप्ति नियंत्रित करने वाला निरोधक पदार्थ नहीं है। तो चलिए आप लोग बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा है। ऑप्शन ए हमारा क्या है एब्सिसिक अम्ल, ऑप्शन बी हमारा है फिनोलिक अम्ल, ऑप्शन सी हमारा है पेरा एस्कॉर्बिक अम्ल, ऑप्शन डी हमारा है जिब्रेलिन अम्ल। ठीक है, तो इसमें से आपको बताना राइट ऑप्शन कौन सा होगा, 36 का कौन सा आपको राइट लग रहा है। ठीक है, तो चलिए आपको हम बता दूं 36 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा पादप वृद्धि एवं परिवर्धन से लिया गया है। ठीक है, उसी अध्याय से लिया गया है ये वाला, और ये वाला क्वेश्चन नंबर 36। तो इसका यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा वे क्या होगा, जिब्रेलिक अम्ल। क्या होगा, जिब्रेलिक अम्ल इसका राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से मतलब 36 नंबर क्वेश्चन का हमारा डी करेक्ट है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की ओर। क्वेश्चन नंबर 37 जो है यहाँ पर मानव पाचन तंत्र से संदर्भित सही कथन का चयन करना है। मानव पाचन तंत्र से संदर्भित सही कथन का चयन करना है इसमें से, ठीक है। ये ऑप्शन हमारे क्या है, सिरोसा आहारनाल की सबसे अंदर वाली परत होती है। ऑप्शन बी हमारा है क्षुद्रांत अत्यधिक कुंडलित भाग होता है। ऑप्शन सी हमारा है कृमिरूप परिशेषिका ग्रहणी से उत्पन्न होती है। ऑप्शन डी हमारा है क्षुद्रांत छोटी आंत में खुलता है। तो चलिए आप लोग बताइए इसमें से सही कथन कौन सा है, ठीक है। तो मतलब 37 का कौन सा ऑप्शन इधर हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। 37 नंबर क्वेश्चन जो है आपको बता दूं, ये हमारा चैप्टर पाचन एवं अवशोषण से लिया गया है, ठीक। अब आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। तो चलिए आपको बता दूं 37 का हमारा राइट ऑप्शन जो होगा वह बी होगा, ठीक है। मानव पाचन तंत्र से संदर्भित सही कथन तो क्या होगा, बी होगा, जो कि क्षुद्रांत अत्यधिक कुंडलित भाग होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से 37 नंबर क्वेश्चन का हमारा इधर बी करेक्ट हो गया। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 38 की ओर। Question number 38, question number 38 क्या है कि एंटेरोकाइजेन किसको बदलने में सहायता करता है, ठीक है। आपको बताना है एंटेरोकाइजेन जो है वे किसको बदलने में सहायता करता है। यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा क्या है, ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में, ऑप्शन बी हमारा है कैसिनोजन को केसिन में, ऑप्शन सी हमारा है पेप्सिनोजन को पेप्सिन में, और ऑप्शन डी हमारा है प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। तो 38 नंबर क्वेश्चन का यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या होगा, वे जो होता है एंटेरोकाइजेन किसको बदलने में सहायता करता है, तो ये होगा हमारा ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब हमारा जो राइट ऑप्शन जो होगा वे ए होगा। 38 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन ए होगा।
ये क्वेश्चन नंबर 38 पाचन एवं अवशोषण से लिया गया है, ठीक है। तो मतलब चैप्टर जो है पाचन एवं अवशोषण, इससे ये वाला प्रश्न 38 नंबर प्रश्न बनता है।
ये हमारा क्वेश्चन 39 जो है यहाँ पर अंतःशोषण के दौरान होने वाली सही घटनाओं का चयन करना है। अंतःशोषण के दौरान जो होने वाली सही घटना जो है इसमें चार घटना दिया गया है, ठीक है, जिसमें से आपको देखना है कि कौन कौन सा सही होगा। और नीचे में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, तो ऑप्शन में बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है, ए बी सी डी कौन सा सही है लग रहा है, आप कमेंट में बता देंगे एक बार, ठीक है। देखिए तो एक नंबर घटना यहाँ पर क्या है, डायफ्राम का संकुचन। दो नंबर हमारा है बाह्य अंतरा परसुक पेशियों का संकुचन। तीन नंबर हमारा है फुफ्फुस का आयतन कम होना। चार नंबर में हमारा है अंतरा फुफ्फुसी दाब का बढ़ना, ठीक है। और नीचे में देखिए ऑप्शन ए में हमारा है तीन एवं चार, तीन एवं चार होगा कि ऑप्शन बी हमारा है एक दो एवं चार, ऑप्शन सी हमारा है केवल चार, और ऑप्शन डी हमारा है एक और दो। तो चलिए आप लोग बताइए तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, कौन सी घटना इधर सही होगा, अंतःशोषण के दौरान होने वाली सही घटना कौन सा होगा। चलिए आपको बता दो 39 नंबर क्वेश्चन जो है इसका राइट ऑप्शन इधर हमारा जो होगा वे यहाँ पर देखिए एक नंबर हमारा क्या है, डायफ्राम का संकुचन, तो ये हमारा होगा, ठीक है।
सही घटना ये वाला है इधर हमारा, और दो नंबर भी हमारा सही है जो कि बाह्य अंतरा परसुक पेशियों का संकुचन। तो मतलब इस प्रकार से 39 नंबर क्वेश्चन का हमारा घटना एक और घटना दो हमारा सही है, ठीक है। तो मतलब कहें तो इसका ऑप्शन हमारा कौन सा दिख रहा है, जहाँ पर एक और दो है, तो इसका होगा डी नंबर करेक्ट है जो कि है एक एवं दो, ठीक है। तो इस प्रकार से घटना एक एवं दो इधर सही हो गया, मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है, 39 का ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट है। और मैं बता दूं ये जो प्रश्न जो है वे हमारा शोषण और गैसों का विनिमय, इसी चैप्टर से ये वाला प्रश्न बनता है, ठीक है। तो 39 नंबर प्रश्न हो गया। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की ओर। क्वेश्चन नंबर 40, ऑक्सीजन के परिवहन के संदर्भ में गलत कथन को पहचानो। ऑक्सीजन के परिवहन के संदर्भ में आपको क्या करना है, गलत कथन को पहचानना है। यहाँ पर ऑप्शन के रूप में यहाँ पर कथन दिए गए हैं चार गो, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा क्या है, CO2 का आंशिक दाब हीमोग्लोबिन से बंधने वाली O2 में बाधा डाल सकता है। तो ये जो कथन जो है वे हमारा सही है। ऑप्शन बी देखते हैं क्या है, ए तो हमारा सही कथन हो गया, ठीक है, कथन सही है, ऑप्शन इधर सही, यहाँ पर गलत कथन पहचानने को कहा गया है ना, तो ये तो हमारा कथन सही है, तो इसको हम लोग नहीं पहचान रहे अभी, ठीक है। बी को देखिए क्या कहता है, वायु कुपिका में H प्लस की उच्च सांद्रता ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनने में सहायता होती है, ये नहीं होगा इसका, ठीक है। तो मतलब कि इसका 40 का इधर बी हमारा कथन जो है वे गलत दिया गया है, तो मतलब इसके लिए नहीं होगा, ठीक है। ऑक्सीजन के परिवहन के संदर्भ में गलत कथन को पहचानिए, तो ये हमारा जो बी जो है ये इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा, क्योंकि यही वाला कथन हमारे क्या है, गलत है। सी सी का ऑप्शन नंबर सी को पढ़ लेते हैं, इसमें कथन क्या दिया गया है कि वायु कुपिका में कम PCO2 ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनने में सहायता होती है, ये कथन हमारा सही है, ठीक है। डी हमारा क्या है, मतलब ये वाला इधर नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन में ये नहीं होगा, गलत कथन को पहचाने कहा गया ना। तो चलिए डी नंबर देखते हैं हम लोग क्या है, ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन से बंधता मुख्यतः O2 के आंशिक दाब से संबंधित है, तो ये तो हमारा कथन इधर सही हो जाएगा, मतलब इसका कथन कौन सा गलत हुआ, कथन हमारा बी ऑप्शन जो है वे गलत हो रहा है, ठीक है। तो मतलब 40 का हमारा क्या हो जाएगा, बी तब करेक्ट हो जाएगा, तो मतलब इसका 40 का ऑप्शन बी इधर हमारा करेक्ट है। और मैं बता दूं ये जो प्रश्न जो है वे हमारा चैप्टर कौन सा चैप्टर का है, आप लोग जानते हैं कौन सा चैप्टर का है, शोषण और गैसों का विनिमय। तो मतलब इसी चैप्टर से ये वाला प्रश्न इधर आया हुआ है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 41 को देखेंगे कि उसमें क्या है। Question number 41, question number 41 हमारा है मानक ईसीजी का क्यूआरएस सम्मिश्र दर्शाता है, ठीक है। 41 नंबर क्वेश्चन समझ गए, इसमें से चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन हमारा क्या है, आलिंदों का विध्रुवण, ऑप्शन बी हमारा है नीलियों का विध्रुवण, ऑप्शन सी हमारा है नीलियों का पुनर्ध्रुवण, ऑप्शन डी हमारा है आलिंदों का पुनर्ध्रुवण। तो इसमें से बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा है। 41 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा है शरीर द्रव तथा परिसंचरण, इसी चैप्टर से लिया गया है। तो 41 नंबर प्रश्न जो है, क्वेश्चन जो है, इसका हमारा इधर बी करेक्ट है, जो कि क्या होगा, नीलियों का विध्रुवण, ठीक है। तो इस प्रकार से 41 का हमारा इधर बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 42 की ओर।
Question number 42, question number 42 यहाँ पर है, निम्न स्तंभों का मिलान कर उचित विकल्प का चयन करो। यहाँ पर स्तंभ एक और स्तंभ दो, दो स्तंभ दिए गए हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो, आपको क्या करना, मिलान करना है। नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, option A, option B, option C, option D, ठीक है। तो 42 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं स्तंभ एक में, स्तंभ एक में ए का देखिए क्या लिखा गया है, आयोसिनोफिल, ठीक है। तो आयोसिनोफिल स्तंभ दो से हम लोग मिलाते हैं, किस में मिलेगा? एक नंबर में हमारे क्या है, प्रतिरक्षा प्रक्रिया, ठीक है। और दो नंबर हमारे क्या है, भक्षण करना। तीन नंबर क्या है, हिस्टामिनेज और विनाशकारी एंजाइमों का मोचन, ठीक है। और चार नंबर हमारे क्या, कण जिसमें कि हिस्टामिन होते हैं का मोचन करता है। तो यहाँ पर आयोसिनोफिल जो है वे हमारे तीन नंबर मिल रहा है, ठीक है। तो आयोसिनोफिल का तीन नंबर हो जाएगा जो कि हिस्टामिनेज विनाशकारी एंजाइमों का मोचन, ठीक है। और हम लोग बी नंबर देखें, स्तंभ एक से बी नंबर देखें तो क्या है हमारा, बेसोफिल, ठीक है। तो बेसोफिल बी नंबर का देखिए, तो बी नंबर का देखिए तो चार नंबर देखिए क्या लिखा गया, कण जिसमें कि हिस्टामिन होते हैं का मोचन करता है। तो ये चार नंबर इधर हो जाएगा, यानी कि बी का चार हो जाएगा। सी हमारे क्या है, न्यूट्रोफिल, तो सी न्यूट्रोफिल है, तो न्यूट्रोफिल के इधर क्या हो जाएगा, भक्षण करना, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा। और डी नंबर हमारे क्या है, स्तंभ एक में डी नंबर देखिए क्या लिखा गया, लिम्फोसाइट, ठीक है। तो लिम्फोसाइट और स्तंभ दो में एक नंबर का देखिए क्या है, प्रतिरक्षा प्रक्रिया, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा डी का एक नंबर, मतलब कि स्तंभ एक से डी का और स्तंभ दो से एक का इधर मिल जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि हम लोग क्लियर कट कहें तो यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन जो होगा वह डी होगा, जो कि डी हमारा क्या है, जो कि ए, ए जो हमने मिलाया था वह किससे मिलाया था, ए का हमने तीन नंबर से मिलाया था, है ना, आयोसिनोफिल, ठीक है। तो आयोसिनोफिल हमने मिलाया था हिस्टामिनेज विनाशकारी एंजाइमों का मोचन, ठीक है। तो इस नंबर का एक ए जो है वे हमारा तीन नंबर मिल गया। और बी का बेसोफिल, तो बी का बेसोफिल, बी का हमने चार नंबर मिला है, कण जिसमें कि हिस्टामिन होते हैं का मोचन करता है, ठीक है। और सी हमारे क्या है, न्यूट्रोफिल, तो सी को हमने मिला दिया था दो नंबर से जो कि भक्षण करना। और डी हमारे क्या है, लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट का एक नंबर से मिल जाएगा प्रतिरक्षा प्रक्रिया। तो इस प्रकार से हम लोग कुल मिलाकर कहें तो यहाँ पर इसका ऑप्शन जो है वे हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी टू का ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, फोर्टी टू का ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हुआ, ठीक है। और मैं बता दूं फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा किसमें लिया, कौन से चैप्टर का है, तो ये हमारा चैप्टर जो है फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है इसका चैप्टर जो है वे हमारा होगा शरीर द्रव तथा परिसंचरण। तो मैंने यहाँ पर 41 नंबर क्वेश्चन भी बताया जो कि यहाँ पर क्या था, शरीर द्रव तथा परिसंचरण, और यहाँ पर 42 नंबर क्वेश्चन भी हमारा है शरीर द्रव तथा परिसंचरण, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा 42 नंबर क्वेश्चन हो जाता है। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 43 की ओर। Question number 43, question number 43 हमारा है कि निम्न में कौन मूत्र वृद्धि को रोकने में सहायता करेगा, ठीक है। इसमें से चार ऑप्शन है जिसमें से एक हमारा करेक्ट होगा। चलिए आप लोग भी पढ़ सकते हैं, ऑप्शन को पढ़िए। यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए हमारा क्या है, एल्डोस्टेरॉन के कारण वृक्क नलिका में Na प्लस एवं जल का पुनर्वाशोषण।
तो यही हमारा करेक्ट हो जाएगा इधर, ठीक है। तो बाकी इधर पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ा। निम्न में कौन मूत्र वृद्धि को रोकने में सहायता करेगा? तो यही वाला हमारा ए ऑप्शन इधर करेक्ट है, जो कि क्या होगा, एल्डोस्टेरॉन के कारण वृक्क नलिका में Na प्लस एवं जल का पुनरावशोषण, तो यही होता है ना कारण, तो यही वाला हमारा रोकने में सहायता करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो 43 का जो है वे हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 43 का ए करेक्ट हो गया। ये क्वेश्चन नंबर 43 जो है वे हमारा चैप्टर जो है वे है उत्सर्जी उत्पाद एवं उनका निष्कासन, तो इसी चैप्टर से ये वाला प्रश्न इधर बनता है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर 43 का तो ए करेक्ट हो गया। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 44 की ओर। क्वेश्चन नंबर 44, क्वेश्चन नंबर 44 यहाँ पर है कि निम्न स्तंभों का मिलान कर सही विकल्प का चयन करो। स्तंभ एक और स्तंभ दो आपको क्या करना है, मिलान करना है, और आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा, option A, option B, option C, option D, इसमें से एक हमारा करेक्ट है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर स्तंभ एक में देखिए सबसे पहले यहाँ पर ए जो है वे क्या लिखा गया है हमारा, पलावी, पलावी पसलियाँ, ठीक है। तो पलावी पसलियाँ स्तंभ दो से हम लोग चलिए मिलाते हैं। यहाँ पर एक नंबर देखिए क्या है, दूसरी एवं सातवीं पसली के बीच स्थित होती है। और यहाँ पर दो नंबर में हमारे क्या है, ह्यूमरस का शीर्ष। तीन नंबर हमारे क्या है, क्लेविकल। और चार नंबर हमारा है उरोस्थि में नहीं जुड़ती। तो यहाँ पर इसका राइट क्या होगा, यहाँ पर देखें तो ए जो है पलावी पसलियाँ, तो इसका यहाँ पर राइट जो होगा वह क्या होगा, चार नंबर होगा, जो कि इधर का स्तंभ दो से चार नंबर होगा, ठीक है। जो कि यहाँ पर क्या है, उरोस्थि से नहीं जुड़ती। जो कि यहाँ पर देखिए बी जो है, बी का यहाँ पर देखिए क्या है, एक्रोमियन, ठीक है। तो बी का क्या है, एक्रोमियन। तो एक्रोमियन जो है इसका यहाँ पर देखिए आप लोग एक्रोमियन को देखेंगे तो इधर तीन नंबर क्या हो जाएगा, इधर तीन नंबर से मिल जाएगा ये वाला, क्या हो जाएगा ये वाला, क्लेविकल, ठीक है। तो क्लेविकल इधर मिल गया। सी देखिए स्तंभ एक से हमारा क्या है, स्केपुला, तो स्केपुला जो है वे हमारा सी जो है वे इधर एक नंबर देखिए क्या लिखा गया, दूसरी एवं सातवीं पसली के बीच स्थित होती है, तो ये तो इधर हमारा करेक्ट हो जाए, ठीक है। और डी हमारा क्या है, ग्लिनोइड, ग्लिनोइड गुहा, ठीक है। तो डी नंबर ग्लिनोइड गुहा लिखा गया, तो ये वाला क्या आ गया, ह्यूमरस का शीर्ष। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर कहें तो 44 का हमारा इधर सी करेक्ट हो रहा है, ठीक है। सी ऑप्शन इधर हमारा करेक्ट हो रहा है, जो कि ए जो है, ए का हमने चार मिला दिया था, ठीक है। ए का हमने चार मिला दिया, पलावी पसलियाँ, तो इसका चार हो गया, उरोस्थि में नहीं जुड़ती। और इसका बी जो है, बी का यहाँ पर क्या है, एक्रोमियन, तो एक्रोमियन जो है बी का हमने तीन नंबर से मिलाया, क्योंकि क्या होगा, क्लेविकल हो जाएगा। और चार नंबर क्या है हमारे, स्केपुला, तो स्केपुला जो सी नंबर मतलब सी, ठीक है। तो सी नंबर क्या है, स्केपुला, तो सी नंबर को हमने ए नंबर से मिलाया, जो कि क्या है, दूसरी एवं सातवीं पसली के बीच स्थित होती है। और हमने डी नंबर क्या है यहाँ पर, ग्लेनॉइड गुहा, तो ग्लेनॉइड गुहा जो होगा वे दो नंबर से ह्यूमरस का शीर्ष। इस प्रकार से हमारा 44 का सी करेक्ट है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा बन गया 44 का सी करेक्ट हो गया। तो यहाँ पर 44 नंबर क्वेश्चन हो गया। और मैं बता दूं 44 नंबर क्वेश्चन जो वे हमारे क्या है, गमन एवं संचलन, ठीक है। तो गमन एवं संचलन जो अध्याय जो है उससे ये वाला प्रश्न बनता है। तो यहाँ पर 44 नंबर का सी करेक्ट है। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 45 की ओर।
Question number 45, question number 45 यहाँ पर है कि निम्न स्तंभों का मिलान कर उचित विकल्प का चयन करो। तो यहाँ पर देखिए नीचे में देखिए विकल्प दिया गया ना, option A, option B, option C, option D, तो इसमें से एक हमारा करेक्ट होगा। तो 45 नंबर का स्तंभ एक में देखिए आप लोग स्तंभ एक का ए देखिए यहाँ पर क्या है, आर्गन ऑफ कटाई, ठीक है। तो आर्गन ऑफ कटाई का स्तंभ दो से हम लोग मिलाएंगे। देखिए यहाँ पर स्तंभ दो का एक नंबर क्या है, मध्य कर्ण एवं फेरिक्स को जोड़ती है। ऑप्शन दो नंबर यहाँ पर क्या है, लेब्रिथम का घुमावदार भाग, ठीक है। और यहाँ पर तीन नंबर क्या है, अंडाकार खिड़की से जुड़ी होती है। और चार नंबर क्या है हमारा, बेसिलर झिल्ली में स्थित होती है। तो यहाँ पर देखिए जब हम लोग देखेंगे स्तंभ एक का ए नंबर देखिए आर्गन ऑफ कटाई, तो इसका यहाँ पर देखिए चार नंबर मिल रहा है जो कि क्या होगा, बेसिलर झिल्ली में स्थित होती है। तो मतलब यहाँ पर कहें तो स्तंभ एक का हमारा ए जो है वे स्तंभ दो से हमारा चार नंबर से मिल रहा है, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पर ऑप्शन में देखिए तो आप लोग यहाँ पर ए बी सी डी इसमें कौन सा जो है जो ए का यहाँ पर चार नंबर होगा। तो जब आप लोग देखेंगे तो ऑप्शन बी इधर हमारा दिख रहा है जो कि ए का चार नंबर है, और कहीं पर तो ए का चार नंबर नहीं है, मतलब कहे तो फोर्टी फाइव का हमारा इधर बी करेक्ट हो रहा है, लेकिन तो पर भी हम लोग मिला लेते हैं, ठीक है। चलिए स्तंभ एक में देखिए बी में यहाँ पर क्या है, कोकिलिया, ठीक है। तो कोकिलिया यहाँ पर बी जो है बी किससे मिलेगा आपका, तो बी जब देखेंगे हम लोग तो दो नंबर देखिए क्या है हमारा लेब्रिथम का घुमावदार भाग, तो इससे मिल जाएगा। सी हमारा क्या है, यूस्टेकियन नलिका, ठीक है। तो यूस्टेकियन नलिका जो सी जो है, सी हमारा किधर से एक नंबर देखिए यहाँ पर क्या है, मध्य कर्ण एवं फेरिक्स की जोड़ी, ठीक है। तो इस प्रकार से जोड़ी होती है, तो इस प्रकार से इसका सी का एक नंबर इधर मिल गया। और डी हमारे क्या है, स्टेपिज, ठीक है। तो स्टेपिज यहाँ पर देखिए डी जो है वे हमारा डी जो तीन नंबर से मिल जाएगा, जो क्या होगा, अंडाकार खिड़की से जुड़ी होती है। तो मतलब कुल मिलाकर कहें तो 45 का हमारा बी ऑप्शन इधर क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो 45 का बी करेक्ट हो गया। आपको मैं बता दूं 45 नंबर क्वेश्चन जो यहाँ पर आपको दिख रहा है वे हमारा चैप्टर जो है तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय, इसी चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर है, ठीक है। तो 45 नंबर क्लियर है क्वेश्चन। अब हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर 46 की ओर।
Question number 46, question number यहाँ पर 46 है कि निम्न में से मूत्र की कौन सी अवस्था डायबिटीज मेलिटस की ओर संकेत करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हमारे क्या है, यूरेमिया एवं रीनल कैलकुली, और बी ऑप्शन क्या है हमारा कीटोनूरिया एवं ग्लाइकोसूरिया, और सी हमारा है रीनल कैलकुली एवं हाइपरग्लाइसीमिया, और डी हमारा है यूरेमिया एवं कीटोनूरिया। तो इसमें से बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, 46 का राइट ऑप्शन कौन सा होगा। चलिए आपको हम बता दूं 46 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा चैप्टर जो है वे रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण, ठीक है, रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण से चैप्टर से लिया गया है। और 46 नंबर का यहाँ पर बी करेक्ट होगा, ठीक है ना। निम्न में से मूत्र की कौन सी अवस्था डायबिटीज मेलिटस की ओर संकेत करती है, तो बी होगा जो कि होगा कीटोनूरिया एवं ग्लाइकोसूरिया, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वाला 46 का हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है।
अब क्वेश्चन नंबर 47, तो ये क्वेश्चन नंबर 47 क्या कहता है कि निम्न स्तंभों का मिलान कर सही विकल्प का चयन करो। तो यहाँ पर भी आपको सही विकल्प चुनना है, ठीक है। और मैं बता दूं ये जो प्रश्न जो है, ये प्रश्न में आपको सबसे पहले इसमें बता दूं, ये जो प्रश्न जो है वे हमारा रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47, तो यहाँ पर देखिए स्तंभ एक में हमारा ए क्या है, पीयूष ग्रंथि, और स्तंभ दो में चलिए हम लोग देखते मिलाते कि इससे कौन से मिल जाएगा, पीयूष ग्रंथि यहाँ पर है ना, स्तंभ एक में पीयूष ग्रंथि, तो चलिए मिलाते हैं स्तंभ दो से। यहाँ पर क्या है, ग्रेवस, ग्रेवस रोग है, दो नंबर क्या है डायबिटीज़ मेलिटस, और तीन नंबर हमारा है डायबिटीज़ इंसिपिडस, और चार नंबर क्या है एडिसन रोग। तो यहाँ पर देखिए पीयूष ग्रंथि जो है हमारे तीन नंबर इधर से मिल जाएगा, जो कि क्या होगा, डायबिटीज़ एनसीपिडस। तो इस प्रकार से ए का हमारा तीन मिल गया, ठीक है। अब बी देखते हैं क्या है, थायराइड ग्रंथि। तो थायराइड ग्रंथि जो है वे हमारा दो नंबर स्तंभ से यदि हम लोग मिलाएंगे थायराइड ग्रंथि, तो इसका देखिए यहाँ पर क्या है ग्रेवस रोग, तो यहाँ पर ये वाला मिल जाएगा, ठीक है, थायराइड ग्रंथि ग्रेवस रोग। और स्तंभ एक से सी नंबर देखिए क्या है, अधिवृक्क ग्रंथि, तो अधिवृक्क ग्रंथि और स्तंभ दो से हम लोग इसे मिलाएंगे तो सी का स्तंभ दो से जब हम लोग मिलाएंगे तो यहाँ पर देखिए चार नंबर देखिए क्या है, एडिसन रोग, तो ये क्या हो जाएगा अधिवृक्क ग्रंथि क्या एडिसन रोग हो जाएगा। अग्नाशय, तो अग्नाशय यहाँ पर अग्नाशय जब हम लोग देखेंगे तो अग्नाशय का किधर स्तंभ दो से चलिए हम लोग मिलाते हैं, तो स्तंभ दो से जब मिलाएंगे तो दो नंबर क्या बचा है हमारा डायबिटीज़ मेलिटस, तो ये वाला हमारा हो जाएगा अग्नाशय रोग डायबिटीज़ मेलिटस। तो इस प्रकार कुल मिलाकर कहें तो सेवन फोर्टी सेवन ना, फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का हमारा इधर कौन सा होगा, यानी कि ए का तो हमने कौन सा मिलाया था, ए का हमने तीन नंबर मिलाया था, ठीक है, और बी का हमने कौन सा मिलाया था, बी का हमने एक नंबर मिलाया था। चलिए देखिए तो ए का देखिए तीन नंबर, बी का देखिए एक नंबर, तो कुल मिलाकर कहें तो बी नंबर इधर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। तो मैंने तो आपको बता दिया कुल मिला मिला के, ठीक है। तो फोर्टी सेवन के इधर हमारा क्या हो जाएगा आंसर, जो ऑप्शन जो है वे कौन सा करेक्ट होगा, तो फोर्टी सेवन का हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो फोर्टी सेवन के इधर बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 48, क्वेश्चन नंबर 48 यहाँ पर कहता है कि सही कथन का चयन करो, मतलब कि यहाँ पर ऑप्शन जो है ऑप्शन के रूप में यहाँ पर कथन दिया गया है, ठीक है, जिसमें से हमारा कोई कथन यहाँ पर सही होगा, मतलब कोई ऑप्शन सही होगा, तो इसमें से सही कथन का चयन करने को कहा गया है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं। ऑप्शन ए हमारा क्या है, ग्लूकागॉन हाइपोग्लाइसीमिया से संबंधित है। क्या ये संबंधित है, ग्लूकागॉन हाइपोग्लाइसीमिया से संबंधित है? नहीं, तो ये नहीं होगा, ठीक है। बी हमारे क्या है, इंसुलिन अग्नाशयी कोशिकाओं एवं एडिपोसाइटों पर क्रिया करती है, क्या ये हमारा सही है? नहीं है ना। सी नंबर क्या है, इंसुलिन हाइपरग्लाइसीमिया से संबंधित है, तो ये भी हमारा नहीं होगा, ठीक है। और डी हमारा क्या है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ग्लूकोनियोजेनेसिस को प्रेरित करते हैं, तो ये हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। तो यानी कि 48 का हमारा डी करेक्ट है। 48 का सही कथन कौन सा होगा, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ठीक है, ग्लूकोनियोजेनेसिस को प्रेरित करते हैं। तो इस प्रकार से हमारा 48 का हमारा कौन सा करेक्ट होगा, तो 48 का डी करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 48 नंबर क्वेश्चन बन जाता है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 49 को देखेंगे कि उसमें क्या है। उससे पहले मैं आपको बता दूं 48 नंबर क्वेश्चन जो है ये हमारा रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 49, पादप का वो कौन सा भाग है जिसमें दो पीढ़ी एक पीढ़ी के अंदर होती है, ठीक है। तो इसमें से आपको बताना है कि पादप का वो कौन सा भाग जिसमें दो पीढ़ी एक पीढ़ी के अंदर होती है। तो इसमें से देखिए चार नंबर तक दिया गया है जिसको जो कि आपको पढ़ना है और नीचे में ऑप्शन है, इसमें से कौन सा करेक्ट होगा। एक नंबर यहाँ पर क्या है, परागकोश के अंदर परागकण, तो ये हमारा होगा, ठीक है। दो नंबर देखते हैं क्या ये होगा। दो नंबर क्या है, दो नर युग्मों वाली अंकुरित परागकण, ये नहीं होगा। तीन नंबर हमारा क्या है यहाँ पर, फल के अंदर बीज, ये नहीं होगा। चार नंबर यहाँ पर क्या है, बीजांड के अंदर भ्रूण कोश, तो ये हमारा होगा। तो मतलब पादप का वो कौन सा भाग है जिसमें दो पीढ़ी एक पीढ़ी के अंदर होती है, तो इसका एक नंबर हो जाएगा पराग कोश के अंदर परागकण, और इसका चार नंबर हो जाएगा जो कि बीजांड के अंदर भ्रूण कोश। तो इस प्रकार से कहें तो फोर्टी नाइन का कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट लग रहा है इधर, तो फोर्टी नाइन का हमारा ऑप्शन जो है वे हमारा सी करेक्ट है, जो कि एक और चार होगा, ठीक है। ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है वे हमारा चैप्टर जो है वे पुष्प या पादपों में लैंगिक प्रजनन, उसी चैप्टर से ये वाला प्रश्न यहाँ पर है, ठीक है। तो 49 नंबर का इस प्रकार से हमारा डी करेक्ट हो गया। और हम लोग क्वेश्चन नंबर भी 50 को देखते हैं कि 50 में क्वेश्चन क्या है। चलिए 50 नंबर क्वेश्चन को देखिए, ये हमारा 50 नंबर क्वेश्चन है जो कि कहता है कि बीजांड का पिंड बीजांड वृंत से कहाँ पर संलयित होता है। आपको बताना है बीजांड का पिंड बीजांड वृंत से कहाँ पर संलयित होता है। यहाँ पर चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए हमारा क्या है, बीजांड द्वार, ऑप्शन बी हमारा है बीजांड काय, ऑप्शन सी हमारा है निभाग, और ऑप्शन डी हमारा है नाभिका। तो आपको बताना है 50 का यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट लग रहा है, एक बार कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर 50 नंबर क्वेश्चन को मैं बता देता हूँ, ये जो चैप्टर जो हमारा जो है पुष्पीय पादपों में लैंगिक प्रजनन, उसी चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। और यहाँ पर फिफ्टी नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा इसका जो राइट ऑप्शन जो होगा वे हमारा डी होगा। डी क्या है यहाँ पर, नाभिका, ठीक है। तो बीजांड का पिंड बीजांड वृंत से कहाँ पर संलयित होता है, तो नाभिका पर, ठीक है। तो इस प्रकार से 50 का हमारा डी करेक्ट हो गया। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 51 की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 51, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 51 कहता है कि जल कुंभी और जल लिली में परागण किसके द्वारा होता है, ठीक है। आपको बताना है कि जल कुंभी और जल लिली में परागण किसके द्वारा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए हमारा क्या है, केवल जल धाराओं द्वारा, ऑप्शन बी क्या है, वायु और जल द्वारा, ऑप्शन सी क्या है, कीट और जल द्वारा, ऑप्शन डी क्या है, कीट या वायु द्वारा। आपको बताना है परागण किसके द्वारा होता है, ठीक है, जल कुंभी और जल लिली में, ठीक है ना, 51 नंबर। उससे पहले आपको बता दो 51 नंबर क्वेश्चन जो यहाँ पर जो है वे हमारे चैप्टर पुष्प या पादपों में लैंगिक प्रजनन, ठीक है। तो पुष्प या पादपों में लैंगिक प्रजनन का ये चैप्टर, उसी चैप्टर का एक प्रश्न बनता है। तो यहाँ पर जल कुंभी और जल लिली में परागण किसके द्वारा होता है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा फिफ्टी नंबर का। इधर इधर हमारे सबसे नीचे देखिए डी, डी क्या है, कीट या वायु द्वारा, ठीक है। तो कीट और वायु द्वारा क्या होता है, जल कुंभी और जल लिली में परागण होता है। तो इस प्रकार से 51 का हमारा इधर डी करेक्ट हो जाता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की ओर।
ये हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 यहाँ पर कहता है कि द्वितीयक अंडक का अर्धसूत्री विभाजन पूर्ण होता है। आपको बताना है द्वितीयक अंडक का अर्धसूत्री विभाजन पूर्ण होता है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, ठीक है। ऑप्शन ए हमारा क्या है, संभोग के समय, ऑप्शन बी क्या है, युग्मनज बनने के बाद, ऑप्शन सी हमारा है शुक्राणु एवं अंडाणु के संलयन के समय, ऑप्शन डी हमारा क्या है, अंडोत्सर्जन से पहले। तो आपको बताना है इसमें राइट ऑप्शन कौन सा होगा 52 का। आपको मैं बता दूं 52 नंबर क्वेश्चन जो वे हमारा मानव जनन चैप्टर से है, ठीक है। तो 52 नंबर का यहाँ पर होगा राइट ऑप्शन क्या होगा, सी होगा, जो कि शुक्राणु एवं अंडाणु के संलयन के समय। तो ये इस प्रकार से हमारा 52 नंबर का सी एकदम करेक्ट होता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 53 की ओर। क्वेश्चन नंबर 53, क्वेश्चन नंबर 53 यहाँ पर है कि निम्न में से कौन ग्राफी पुटक से अंडाणु का मोचन करेगा, यानी कि अंडोत्सर्जन, ठीक है। तो आपको बताना है 53 का राइट ऑप्शन कौन सा होगा। 53 का यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा क्या है, प्रोजेस्ट्रॉन की उच्च सांद्रता, बी ऑप्शन हमारा है एलएच की निम्न सांद्रता, सी ऑप्शन हमारा है एफएसएच की निम्न सांद्रता और डी हमारा है एस्ट्रोजन की उच्च सांद्रता। तो आपको बताना है 53 का राइट ऑप्शन क्या होगा। उससे पहले आपको हम बता दो 53 नंबर क्वेश्चन जो है ये हमारा मानव जनन चैप्टर से है, ठीक है। और 53 का इधर हमारा राइट जो होगा वे डी ऑप्शन करेक्ट होगा, जो कि क्या होगा, एस्ट्रोजन की उच्च सांद्रता, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर 53 का हमारा डी करेक्ट हो गया, जो कि एस्ट्रोजन की उच्च सांद्रता। तो 53 नंबर क्वेश्चन हो जाता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 यहाँ पर कहता है कि निम्न स्तंभों का मिलान कर सही विकल्प का चयन करो, ठीक है। आपको यहाँ पर स्तंभ मिलाना है, स्तंभ एक से स्तंभ दो की ओर, और आपको नीचे ऑप्शन दिए गए, विकल्प दिए गए, जिसमें से एक हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। तो 54 नंबर का यहाँ पर देखिए स्तंभ एक में देखिए ए हमारे क्या है, अपरा। तो अपरा यहाँ पर स्तंभ दो से हम लोग मिलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्तंभ दो में एक नंबर में हमारे क्या है, एंड्रोजन, दो नंबर में क्या है, मानव जरायु गो, गोनेडोट्रोपिन, ठीक है। और सी हमारा क्या है, अंडाणु की परत, और डी हमारा है सीसन का स्नेहन। तो यहाँ पर अपरा जो है वे क्या होगा, इसका राइट ऑप्शन अपरा का इधर क्या होगा, तो अपरा यहाँ पर देखिए दो नंबर क्या है, मानव जरायु गोनेडोट्रोपिन, तो यही ना होगा अपरा का, ठीक है। तो मानव जरायु गोनेडोट्रोपिन, तो ये इससे मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए स्तंभ एक का देखिए जोना पेलुसिडा, ठीक है, जोना पेलुसिडा। तो यहाँ पर जोना पेलुसिडा जो है बी, बी जो है, ठीक है, बी का यहाँ पर देखिए अंडाणु की परत, यानी कि तीन नंबर स्तंभ दो से तीन नंबर देखिए, तो यहाँ पर बी का इधर तीन मिल जाएगा हमारा, ठीक है। और सी हमारा क्या है, बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि है, तो ये क्या होगा, सीसन का स्नेहन। तो इस प्रकार से ये हमारा मिल गया, सी का इधर से स्तंभ दो से चार नंबर मिल गया। और डी हमारे क्या है, लिडिक कोशिकाएं, तो लिडिक कोशिकाएं जो है वे हमारा स्तंभ दो में एक नंबर से मिल जाएगा, जो कि क्या है, एंड्रोजन। तो इस प्रकार से कहें तो अब हमारा, अब देखिए ए जो है, ए हमारा स्तंभ दो से कहाँ पर मिला, ए जो हमने आपको अभी बताया कि कहाँ से मिला, दो नंबर से मिला है ना।
मानव जरायु गोनेडोट्रोपिन। तो इस प्रकार से अपरा का दो हो गया। चलिए यहाँ पर देखिए ए का दो, मतलब कि ए का दो किधर है हमारा, ए का दो कहीं पर है, देखिए सी नंबर ए का दो हमारा है, ठीक है, मतलब कि हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर बी भी तो हमने मिला दिया, बी का हमने तीन नंबर मिलाया था, ठीक है, और सी का हमने चार नंबर और डी का एक नंबर मिला दिए थे। तो इस प्रकार से हमारा जो है 54 का इधर सी करेक्ट हो रहा है, ठीक है, तो 54 का इधर सी करेक्ट हो गया। आपको मैं बता दूं यहाँ पर कि 54 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा मानव जनन, मानव जनन से ही अध्याय से लिया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से 54 नंबर क्वेश्चन होता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 55 जो कहता है कि निम्न में किस तकनीक की सहायता से ऐसी स्त्रियां जो गर्भधारण नहीं कर सकती में भ्रूण को स्थानांतरित किया जाता है, ठीक है। तो आपको बताना है इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा। 55 का राइट ऑप्शन कौन सा होगा, option A, option B, option C, option D, कौन सा आपको लग रहा है कि इसका राइट ऑप्शन होगा, आप लोग एक बार कमेंट में जरूर बताएंगे, ठीक है। तो 55 नंबर क्वेश्चन जो है इसका यहाँ पर राइट ऑप्शन आपको मैं बता दूंगा। उससे पहले आपको मैं बता देता हूँ इसका जो ये जो क्वेश्चन जो है वे हमारा जनन स्वास्थ्य से लिया गया, ठीक है। तो 55 नंबर का इधर हमारा जो है वे डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 55 के इधर डी करेक्ट है जो कि जेड आई एफ टी एवं आई यू टी, ठीक है। तो ये, ये तकनीक इसके सहायता से, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा 55 नंबर क्वेश्चन का डी करेक्ट हो गया। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 56 जो कि यहाँ पर है कि यौन संचरित रोगों के सही विकल्प का चयन करो। ऑप्शन ए हमारे क्या सुजाक, मलेरिया, जननिक परिसर्प। ऑप्शन बी हमारा AIDS, malaria, filaria. Option C हमारा कैंसर, एड्स, सिफिलिस और ऑप्शन डी हमारा सुजाक, सिफिलिस, जननिक परिसर्प, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, उससे पहले आपको बता दो 56 नंबर क्वेश्चन जो है हमारा जनन स्वास्थ्य चैप्टर से है, ठीक है। चलिए आपको बता देता हूँ 56 का यहाँ पर क्या होगा राइट ऑप्शन। 56 का राइट ऑप्शन इधर होगा हमारा डी, जो कि क्या है सुजाक, सिफिलिस, जननिक और जननिक परिसर्प, ठीक है। तो यानी कि इसका हमारा 56 का इधर डी हमारा एकदम करेक्ट है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 57 की ओर आते हैं।
ये हमारा क्वेश्चन नंबर 57 जो यहाँ पर कहता है कि मेंडल ने स्वतंत्र रूप से प्रजनन करने वाली मटर के पौधों की कितने किस्मों को युग्मों के रूप में चुना जो कि विपरीत विशेषकों वाले एक लक्षण के अलावा एक समान थी। क्वेश्चन आप लोग समझ गए, ठीक है। 57 नंबर क्वेश्चन समझ गए। अब आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ठीक है। ऑप्शन ए 2 होगा, ऑप्शन बी 14 होगा, ऑप्शन सी 8 होगा, ऑप्शन डी 4 होगा। कौन सा इसका राइट ऑप्शन होगा? 57 नंबर क्वेश्चन जो है वे हमारा वंशागति और विविधता के सिद्धांत, ठीक है। ये जो चैप्टर जो है उससे ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। तो यहाँ पर आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन क्या होगा 57 का। 57 का राइट ऑप्शन जो होगा वे हमारा बी होगा, जो कि 14 होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन क्या हुआ, बी। 57 का बी एकदम करेक्ट है। अब हम आएंगे क्वेश्चन नंबर 58 की ओर।
क्वेश्चन नंबर 58, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 58 कहता है कि सही मिलान का चयन करो, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन है option A, option B, option C, option D और इसी में से यहाँ पर मिलान कर दिए गए हैं। तो आपको बस सही जो मिलान जो है वे वाला आपको बता देना कि इसका सही ऑप्शन यहाँ पर कौन सा करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए जल्दी से आप लोग बताइए 58 नंबर क्वेश्चन का यहाँ पर करेक्ट कौन सा ऑप्शन होगा। एक बार आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। अभी तक यदि वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, इसे दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर 58 नंबर क्वेश्चन का देखिए यहाँ पर देखिए बी ऑप्शन यहाँ पर क्या कहता है, 58 नंबर क्वेश्चन का बी क्या कहता है, दात्र कोशिका अरक्तवा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए और यहाँ पर क्या मिलाया है कि अलंग क्रोमोसोम अप्रभावी लक्षण और क्रोमोसोम 11। तो इस प्रकार से ये वाला हमारा करेक्ट है, ठीक है। बाद बाकी आप लोग पढ़ लीजिए यहाँ पर, वे हमारा करेक्ट नहीं है, लेकिन हमारा जो बी जो है ये 58 का इधर बी जो है वे हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से 58 का बी करेक्ट हो गया। तो यहाँ पर अब मैं बता दूँ ये जो, अ, 58 नंबर क्वेश्चन जो यहाँ पर जो बन रहा है वे भी हमारा वंशागति और विविधता के सिद्धांत उसी चैप्टर से ये वाला भी प्रश्न यहाँ पर बनता है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर 58 नंबर क्वेश्चन हो जाता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 59 की ओर। चलिए ये हमारा क्वेश्चन है 59। क्वेश्चन नंबर 59 यहाँ पर क्या कहता है, जीन आई जो ए बी ओ रक्त वर्ग का नियंत्रण करता है उसके संदर्भ में गलत कथन को पहचानिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आप लोग रीड कीजिए और इसका यहाँ पर गलत कथन कौन सा होगा, option A, option B, option C, option D, इसमें से एक हमारा कथन जो है ना वह गलत है इसके इस स्टेटमेंट के लिए, ठीक है, 59 नंबर क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए हमारे क्या है, एक व्यक्ति में तीन में से केवल दो एलील होंगे, क्या ये हमारा सही है? जी हाँ, ये हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए देखते हैं बी नंबर हमारा क्या है, जब आई ए एवं आई बी दोनों इकट्ठे होते हैं, ठीक है, ये एक प्रकार की शर्करा अभिव्यक्त करते हैं। तो ये हमारा देखिए ये हमारा सही नहीं है, ठीक है, ये हमारा रॉन्ग है। सी नंबर देखिए, मतलब कि ये इसका तब गलत कथन को चुनने बोला गया था, तो मतलब बी हमारा तब हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए अब सी भी ऑप्शन पढ़ लेते हैं। आई एलील कोई भी शर्करा उत्पन्न नहीं करता, ये हमारा सही है। डी हमारे क्या है, जीन आई के तीन एलील होते हैं, तो ये भी हमारा सही है। मतलब गलत कथन कौन सा हुआ, बी एकदम करेक्ट हो गया, जो कि ये वाला क्या है, गलत कथन है। तो इस प्रकार से 59 के इधर हमारा बी करेक्ट हुआ। यहाँ पर देखिए 59 नंबर क्वेश्चन, ये जो हमारे चैप्टर जो है वे वंशागति और विविधता के सिद्धांत, उसी चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 60 को देखते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 60, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 60 है, जो कहता है कि वंशागति के गुणसूत्र सिद्धांत का प्रायोगिक प्रमाण किसने किया था, ठीक है। ये ऑप्शन यहाँ पर चार गो दिए गए, जिसमें से एक हमारा करेक्ट है, ठीक है। और उससे पहले यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, इसे दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि वे भी इस चैनल के साथ जुड़ सके, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और ये हमारा अंतिम प्रश्न है, ठीक है। इस ये वाला वीडियो पार्ट टू है, जिसमें मैं यहाँ पर 60 क्वेश्चन ही अभी मैं करवाऊंगा। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 60 है, जो कि लास्ट क्वेश्चन है। इसके वीडियो पार्ट थ्री आएंगे, जिसमें मैं अभी आपको मैं आगे के क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 60 नंबर क्वेश्चन के यहाँ पर ऑप्शन ए हमारे क्या है सटन, ऑप्शन बी हमारे क्या है बोवेरी, ऑप्शन सी हमारे क्या है मॉर्गन, ऑप्शन डी हमारा है मेंडल। तो इसमें से बताना है सिक्सटी नंबर प्रश्न यहाँ पर क्वेश्चन जो है इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ठीक है। चलिए आपको हम बताते हैं इसका राइट ऑप्शन जो होगा 60 का यहाँ पर सी करेक्ट होगा, जो कि क्या है मॉर्गन, ठीक है।
तो इस प्रकार से वंशागति के गुणसूत्र सिद्धांत का प्रायोगिक प्रमाण किसने किया था, तो क्या होगा, मॉर्गन होगा। तो आप लोग याद रख लीजिएगा, ठीक है। ये मैं बता दूं क्वेश्चन नंबर 60 जो यहाँ पर जो बनता है वे हमारा चैप्टर किसका है, तो वंशागति और विविधता के सिद्धांत, ठीक है। तो इसी चैप्टर का ये वाला भी यहाँ पर प्रश्न बनता है। तो इस प्रकार से इस वीडियो पर मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 60 तक करवा दिए, ठीक है। आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तब इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले और पार्ट थ्री वीडियो लाएंगे, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।